हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ टीपी चालीस छप्पन के इस मॉड्यूल के बारे में। देखो फ्रेंड्स, आपने इस मॉड्यूल को देखा होगा, हमारे लिथियम आयन बैटरी को चार्ज करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे बड़ा ही सिंपल इसका कनेक्शन होता है। यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके से चार्जिंग जैक को लगाना होता है और देखो यहाँ पे आपको लाइट दिख जाएगा और यहाँ पे हम बी प्लस और बी माइनस में अपने लिथियम आयन बैटरी को कनेक्ट कर देते हैं और हमारा बैटरी यहाँ पे चार्ज होना स्टार्ट हो जाता है। देखो फ्रेंड्स, जो लिथियम आयन का बैटरी होता है उसको हम बिना प्रोटेक्शन के चार्ज नहीं कर सकते हैं, मतलब सिंपली डायरेक्ट हम चार्जर में नहीं लगा सकते हैं। तो प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे इस मॉड्यूल को यूज़ किया जाता है। ये module over charge, over discharge और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन हमारे लिथियम आयन बैटरी को प्रोवाइड करवा देता है। अब बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन है कि भाई हम इस मॉड्यूल से कितने सारे बैटरी को चार्ज कर सकते हैं और उसमें हमारा कितना टाइम लगेगा, तो मैं अब आपको यही बताने वाला हूँ सिंपली। देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि ये जो हमारा मॉड्यूल है ये हमें आउटपुट में करंट कितना देता है। देखो फ्रेंड्स, सिंपली इसे हम 5 वोल्ट प्रोवाइड करते हैं, मैक्सिमम ये 4.2 तक जाता है। जब हमारे बैटरी को चार्ज कर देता है तो यहाँ पे हमारा इंडिकेटर जल जाता है कुछ इस तरीके का सेकेंड वाला, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारा जो बैटरी है वो फुल चार्ज हो गया है। देखो सिंपली क्या होता है कि ये जो हमारा मॉड्यूल है ये हमें 1 एम्पियर का आउटपुट देता है। सिंपली कितना, 1 एम्प। इसका आउटपुट करंट कितना है, 1 एम्प। जो देखो फ्रेंड्स, जो हमारी लिथियम आयन की बैटरी होती है उसका अलग अलग एम एच होता है। देखो कोई कोई बैटरी जो होता है हमारा वो हमारा 1200 एम एच का भी होता है, कोई कोई हमारा 2000 एम एच का भी होता है और कोई कोई बैटरी हमारा 2200 एम एच का भी होता है। तो देखो यहाँ पे जो हमारा कैलकुलेशन है वो अलग अलग हो जाएगा, क्योंकि देखो इसका आउटपुट करंट जो है 1 एम्पियर है, तो यहाँ पे 1200 की जो मिली एम्पियर का बैटरी है उसको चार्ज करने में ये कम टाइम लेगा, अप्रॉक्स 1 आवर से थोड़ा सा ज़्यादा लेगा। यहाँ पे जो 2000 एम एच का बैटरी है उसको चार्ज करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लेगा और 2200 एम एच के बैटरी को चार्ज करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लेगा। अभी देखो सिंपली क्या होगा कि मान लो कि यहाँ पे मेरे पास ये जो बैटरी है ये 2000 एम एच का है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे 1 एम्पियर ये आउट कर रहा है, तो 1 एम्पियर को अगर हम लोग मिली एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे तो सिंपली हमारे पास 1000 एम ए हो जाएगा, ठीक है। मतलब 1000 मिली एम्पियर का हमारा 1 एम्पियर होता है। यहाँ पे जो मेरे पास लिथियम आयन की बैटरी है वो 2000 एम एच की है। तो देखो ये क्या करेगा, सिंपली यहाँ पे हमें डिवाइड कर देना है, 2000 को डिवाइड करेंगे हम लोग 1000 से, तो हमारे पास आ जाएगा 2 आवर्स। मतलब देखो एक बैटरी जो कि हमारी लिथियम आयन की होगी, जो 2000 एम एच की होगी, उसको चार्ज करने में ये 2 घंटे का समय लेगा। देखो फ्रेंड्स, मतलब ये जो बैटरी है इसको अगर मैं इस मॉड्यूल से चार्ज करूं तो 2 घंटे का समय ये लेगा। अब मान लो कि यहाँ पे मैं एक और बैटरी को ऐड कर देता हूँ। देखो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से, देखो यहाँ पे हमें बैटरी को पैरेलली लगाना होगा अगर हमें एम्पियर को इंक्रीज करना है। अगर हमें यहाँ पे वोल्टेज को इंक्रीज करना होता है तो कुछ इस तरीके से हम लिथियम आयन बैटरी को सीरीज में लगाते हैं, तो यहाँ पे वोल्टेज इसका डबल हो जाता है लेकिन करंट सेम रहता है। जबकि हम अगर यहाँ पे इस बैटरी को पैरेलली कनेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे वोल्टेज इसका सेम रहेगा लेकिन जो एम्पियर है वो बढ़ जाएगा। तो मान लो यहाँ पे मुझे ये दो बैटरी को इस मॉड्यूल से चार्ज करना है, तो एक बैटरी हमारी 2000 एम एच की है, तो दो बैटरी हमारी कितनी एम एच की हो जाएगी फ्रेंड्स, सिंपली चार हज़ार एम एच की। तो यहाँ पे ये जो मॉड्यूल है ये हमें one one thousand milli ampere का करंट दे रहा है। तो इसको चार्ज करने के लिए ये हमें एक बैटरी को चार्ज करने दो घंटे का समय लेगा, तो दो बैटरी को चार्ज करने में ये चार घंटे का समय लेगा। तो इस तरीके से अगर मैं इन दोनों लिथियम आयन की बैटरी को चार्ज करूं इस मॉड्यूल से, तो यहाँ पे मुझे चार घंटे लगने वाले हैं। देखो फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप बैटरी को इसमें ऐड करके चार्ज तो कर सकते हो, लेकिन आपका जो टाइमिंग होगा वो इस तरीके से बढ़ जाएगा। जितनी बैटरी को आप ऐड करेगा करोगे उसी हिसाब से आपका एम एच के हिसाब से आपका टाइमिंग बढ़ता जाएगा, क्योंकि इसका कॉन्स्टेंट आउटपुट है एक हज़ार मिली एम्पियर, मतलब वन एम्प। तो इस तरीके से अगर मैं एक और बैटरी ऐड कर दूं मान लो, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, छः हज़ार छः हज़ार मिली एम्पियर का हो जाएगा। और इसको मैं डिवाइड करूंगा तो कितना हमें सिक्स आवर्स का टाइम लगेगा। तो इस तरीके से हमारा टाइमिंग बढ़ता जाएगा। देखो फ्रेंड्स, अच्छा यही होगा कि आप इससे दो बैटरी चार्ज करो, तीन चार्ज कर लो, बहुत ज़्यादा करना है तो चार पाँच मत करो, क्योंकि क्या फ़ायदा, कोई ज़्यादा इसका करंट है नहीं। और ज़्यादा अगर आप इसके करंट को इससे करंट ड्रॉप करवाओगे तो यहाँ पे ये जो हमारी आईसी है ये बहुत अच्छे से हीट हो जाएगा और यहाँ पे जल भी सकता है। तो ये आईसी जो है इसके बर्न होने का भी चांस बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से हम बड़े ही आसानी से इस मॉड्यूल से लिथियम आयन बैटरी को तो चार्ज कर सकते हैं, लेकिन जितनी ज़्यादा बैटरी हम ऐड करते जाएंगे उतना हमारा आईसी भी हीट होगा, क्योंकि ज़्यादा करंट ये देगा नहीं और टाइमिंग भी हमारी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो आप बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर SUBSCRIBE जरूर करना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।